हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study I S N P C S में। तो guys subscribe, like and share करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। जो 26 दिसंबर को पेपर आया था, ठीक है, नेट JRF का, तो उसके अकॉर्डिंग जो जो क्वेश्चंस हमें मेमोरी बेस्ड होता है ये आपको सभी को पता ही होगा। तो इसमें जो जो क्वेश्चन हमें मिल पाए हैं उनको हम लोगों ने आ, मतलब यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। तो आप देख सकते हैं, ये जैसे आपका पहला जो क्वेश्चन था, ठीक है, ये मैं दिखा देती हूँ आपको, ठीक। अब इसको अगर हम देखते हैं तो ये था सबसे पहला जो क्वेश्चन हमें मिला है उसमें है एनवायरनमेंट के मैचिंग के क्वेश्चन थे, ठीक है। एनवायरनमेंट मैंने पहले भी आपको एक जो वीडियो बना के दिया था उसके अंदर बताया हुआ था कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। एनवायरनमेंट मैंने कहा था जो करेंट में इंपॉर्टेंट है वहाँ से क्वेश्चन आए हैं। तो आप देख सकते हैं एनवायरनमेंट से मैचिंग का क्वेश्चन था। अगर आप दो, एक या दो को मिला सके होंगे तो मैचिंग का ये वाला जो पोर्शन है उसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आई होगी। और D I friends easy to moderate था, क्योंकि कुछ लोगों ने ये बोला कि मतलब थोड़ी प्रॉब्लम आई है, लेकिन काफ़ी सारे बच्चे थे जिन्होंने कहा कि ईजी था, कैलकुलेशन भी इसमें कम थी, ज़्यादा नहीं थी। जैसे अभी तक हम देख रहे थे कि मतलब कैलकुलेशन ज़्यादा आ रही थी, है ना, तो अभी वाले में देखा गया कि कैलकुलेशन कम थी। दूसरा आपका है जो एक ये आपने अगर पढ़ पढ़ी होगी करंट में न्यूज़ पढ़ी होगी, टेम्परेचर टू डिग्री का जो था उसको मतलब बिलो रखने के लिए इसमें कुछ स्टेप्स लिए गए थे पेरिस एग्रीमेंट में। तो ये किस में था? तो ये पेरिस एग्रीमेंट में था, ठीक है। अब जो अवेलेबल है वो आपको यहाँ पे बताया जा रहा है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था वो आया था friends teaching and research aptitude के ऊपर। टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड के क्वेश्चन था, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं थे बट कुछ दूसरे सब्जेक्ट के साथ में कोरिलेट करके पूछे गए थे। और स्वयं के ऊपर भी क्वेश्चन था, प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड क्वेश्चन था, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपका, ये देख सकते हैं आप स्क्वायर ऑफ अपोजिशन के, ठीक है, स्क्वायर ऑफ अपोजिशन का क्वेश्चन था फ्रेंड्स, ठीक है। स्क्वायर ऑफ अपोजिशन बहुत इजी है, अगर आप लोगों ने प्रैक्टिस करी होगी तो आ गया होगा आपको, बट अभी यहाँ मैं डिटेल में से नहीं बता सकती हूँ, कोई वीडियो बना दूंगी उसमें आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। और प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन था, और एंशिएंट यूनिवर्सिटी से, ठीक है, एंशिएंट यूनिवर्सिटी में नालंदा, मिथिला, विक्रमशिला, है ना, इस तरह से इसमें क्वेश्चन आया था, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। और इसके बाद में इसमें एंशिएंट यूनिवर्सिटी के बारे में पूछा गया था। नेक्स्ट आपका आया था एजुकेशन कमीशन से क्वेश्चन आया था, ठीक है। जो जो क्वेश्चन जैसे जैसे हमें मिले हैं वैसे वैसे हमने आपको बता दिए हैं। स्टेट वाइज यूनिवर्सिटी, ठीक है, स्टेट वाइज यूनिवर्सिटी पे आ, मतलब जितना को देखा जाए तो स्टेट में किस स्टेट में ज़्यादा यूनिवर्सिटी, I think इसी तरह से क्वेश्चन फ्रेम हुआ होगा। बाकी आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी फ्रेंड कितना इंपॉर्टेंट है देख लीजिए, अभी भी इसी पे क्वेश्चन है, 2020 जी ई आर इसके अंदर पूछा गया है। बाकी फिशिंग से क्वेश्चन था, फिशिंग स्पूफिंग वगैरह ये सब मैंने पहले ही आपको बताए थे कि ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, है ना। उसके बाद में आपका इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस, है ना, कंप्यूटर से अपना आईसीटी वाला पार्ट हो गया इनपुट आउटपुट डिवाइस में, ये भी बहुत सिंपल ही था। नेक्स्ट देख लेते हैं, इसके बाद में आपका नेक्स्ट है, देखिए इसमें आपके देखिए मैंने पहले ही बताया था एसडीजी और एमडीजी गोल्स जरूर कर लीजिएगा, तो इसमें एमडीजी गोल्स, ठीक है, इसके ऊपर क्वेश्चन आया था, रिसर्च एथिक्स भी आया था, है ना। ये वाला इंपॉर्टेंट पार्ट है, मैं फिर बता दूं आपको, millennium development goal and sustainable development goal, ठीक है, इसके ऊपर लगातार क्वेश्चन बनते ही जा रहे हैं, even each and every shift में क्वेश्चन पूछा गया है, आ, तो काफ़ी इंपॉर्टेंस है, आप समझ सकते हैं। रिसर्च एथिक्स मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी, उसमें भी ये बताया, आपने शायद अगर देखी होगी तो आपको हेल्प मिल गई होगी, जिन्होंने नहीं देखी है वो देख सकते हैं जाके। ओके, इसके बाद में आपका है ये वाला, ये क्वेश्चन देखिए जिसने करा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, rare of the rarest question था, वन नाइन सिक्स फोर एट, ठीक है, मैं इसे जूम कर देती हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, वन नाइन सिक्स फोर एट, फिर था one seven two eight, one one two. आपको आंसर नहीं पता हो है तो मैं बता देती हूँ, जिन्होंने किया है तो वो मतलब बहुत ही इंटेलिजेंट कैटेगरी में उन्हें रखूँगी, क्योंकि ये अपने आप में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो देखिए ये कुछ भी नहीं है, ये है वन इंटू नाइन इंटू, आप सॉल्व करके देखना, ओके सॉरी इंटू सिक्स, ठीक है, मल्टीप्लाई फोर मल्टीप्लाई एट, अगर इन सभी को आप मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो आपका आंसर निकल के आएगा वन सेवन टू एट, ओके। और अगर वन सेवन टू एट को भी आप यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तो आपका आंसर आएगा ये वन वन टू। अब आप खुद ही सोच लीजिए वन वन टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर कितना आने वाला है, आपका आंसर आएगा टू, ठीक है, one into one into two, ठीक है, तो आंसर आपका आ जाएगा टू निकल के। ओके, तो इतना सिंपल क्वेश्चन था, बट अगर नहीं किया तो कोई बात नहीं, लेकिन मैंने बता दिया आपको। इसके बाद में जो थे वो ई यू यूरोपियन यूनियन के ऑब्जेक्टिव्स थे, बाकी आपका क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस एग्रीमेंट के ऊपर क्वेश्चन था, ठीक है। और कम्युनिकेशन में देखें तो एनकोडिंग एंड डिकोडिंग है, ठीक है, एनकोडिंग डिकोडिंग या फिर कम्युनिकेशन मॉडल, ये तो ज़रूर करके जाना चाहिए क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, पहले भी आते रहे हैं। बाकी एक शेषवत, पूर्ववत और शेषावत मैंने पहले ही कहा था इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूर्ववत एंड शेषावत, तो शेषावत से क्वेश्चन आया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था कंट्रोल यूनिट से आया था। ओके, कंट्रोल यूनिट से क्वेश्चन आया था और इतना टफ नहीं था। और फैलेसी में निगमना विरुद्ध असिद्धा इस इसी कैटेगरी में क्वेश्चन आए थे। और कॉन्ट्राडिक्टरी, ठीक है, ये है या वो है, मतलब उनमें कॉन्ट्राडिक कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, सब कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, है ना, इस तरीके से, तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन आया था। और डाटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है, डीईआई के जो क्वेश्चन थे उसमें परसेंटेज एंड रेशियो, ठीक है, परसेंटेज एंड रेशियो मैक्सिमम अगर आपको डीआई प्रैक्टिस करनी है तो एक तो आपका परसेंटेज, ठीक है, एक आपको एवरेज और एक आपको रेशियो, इसकी कमांड कर लेनी चाहिए क्योंकि इस पे आपके टेन मार्क्स डिपेंड करते हैं। ऐसा तो होता नहीं है कि टी आई के क्वेश्चन टू ही टू ही क्वेश्चन उसमें पूछेंगे, टोटल फाइव ही होते हैं, हमेशा उसका वेटेज सेम ही होता है। Reading comprehension easy to moderate था, ठीक है।
कुछ बच्चों ने बताया ईजी लगा, कुछ को टफ भी लगा। तो R C easy to tough था। डी आई भी मैं यही कहूँगी ईजी टू मॉडरेट कैटेगरी में था, ठीक है। टफ कैटेगरी में तो नहीं था, टफ नहीं आ रहे हैं, बट ईजी टू मॉडरेट, क्योंकि जिसकी प्रैक्टिस थी वो कर पाए होंगे। ओके, तो इसके लिए तो आपको percentage average and average and ratio करना चाहिए, और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी डेली आपको एक सॉल्व करना चाहिए, और डी आई भी। ये सारे क्वेश्चंस इसके अंदर पूछे गए थे, ठीक है। अगर आप थोड़ी सी कमांड कर लेते हैं, ठीक है, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं इंपॉर्टेंट पोर्शन पे, तो आपका पेपर बहुत अच्छे से सॉल्व हो सकता है। मैंने इसकी वीडियो भी बनाई हुई है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। मैंने सारे जो जितने भी जितने भी अभी तक पेपर हुए थे उन सभी का एक समराइज्ड वीडियो बनाया था, ठीक है। वो अगर आप देख लेते हैं तो आपको फिर ये आइडिया लग जाएगा कि ये क्वेश्चन भी उन्हीं में से आए हैं, ठीक है ना। तो ठीक है, इसके बाद में हम लेके आएंगे नेक्स्ट वीडियो जिसमें कि आपका 27 का पेपर है, जो पेपर वन है, और हिंदी का मैं देख रही हूँ क्योंकि कुछ लोगों ने हिंदी के क्वेश्चन के पेपर के लिए पूछा था, तो मैं उसको भी लेके आऊँगी। लेकिन अभी पहले हम लोग आपको पेपर वन ही प्रोवाइड करेंगे। 27 दिसंबर का भी जो हो चुका है उसे भी हम लोग अभी नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। I hope you guys all doing well, और पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है, और हमारे वीडियोस में बने रहिए। सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा फ्रेंड्स। आई होप आप लोग सब्सक्राइब जरूर करेंगे, लाइक करेंगे और शेयर भी करेंगे, क्योंकि शेयर इज़ केयरिंग। अगर आप किसी को भेज देते हैं उसका भी कुछ भला हो जाता है, तो वो मेरे पार्ट से नहीं आपकी तरफ से होगा, ठीक है guys. Thank you for watching the videos.